गुड मॉर्निंग स्टूडेंट, स्वागत है आप सबका आपके यूट्यूब चैनल your Diksha education पे। यदि जिसने चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है कृपया चैनल को सब्सक्राइब करें, साथ ही साथ बेल आइकन को दबाएँ ताकि उनको नई वीडियो की सूचनाएँ आसानी से प्राप्त होती रहें। आज हम लोग त्रिकोणमिति का आठ दशमलव दो का सवाल को हल करेंगे और देखेंगे कि ऐसे प्रश्न को कैसे हल करते हैं। इसके पहले की सारी क्लासेस आपको कंप्लीट करा दी गई हैं। आज हम लोग 8.2 को चेक करेंगे। चलिए इसमें पहला प्रश्न करते हैं। पहला का कह रहा है कि निम्नलिखित का मान ज्ञात कीजिए, जिसमें हमको पहला दे रखा है साइन साइन साठ अंश कॉस तीस अंश धन साइन तीस अंश कॉस साठ अंश, इसका मान निकालना है। तो चूंकि हम जानते हैं कि जो हमारा साइन साठ का मान होता है वो कितना होता है, साइन साठ का मान हमारा होता है root three upon two, into में है कॉस, कॉस तीस का भी मान होता है root three upon two plus sine तीस का मान होता है एक बटे का दो और कॉस साठ का भी मान होता है एक बटे का दो। मान निकालना हम लोगों ने क्लास में सीख रखा है कि कैसे मान निकाला जाता है। यदि आपको मान निकालना नहीं आता होगा तो इसके आप वीडियो लेक्चर भी प्लेलिस्ट से देख सकते हैं। जब तक आप वीडियो को पूरा नहीं देखेंगे आपको त्रिकोणमिति के क्वेश्चन हल करने नहीं आ पाएंगे। आप पूरे देखिए और समझने की कोशिश कीजिए। इसको जब हमने सॉल्व किया तो हमारे पास मिला तीन बटे का चार धन एक बटे का चार, यानी कि चार बटे का चार। यहाँ से हमको इसका आंसर मिला एक। चलिए इसी का सेकंड हमको दे रखा है टू टेन स्क्वायर पैंतालीस अंश प्लस कॉस स्क्वायर तीस अंश माइनस साइन स्क्वायर साठ अंश। चलिए यहाँ से हम क्या करते हैं, टेन पैंतालीस का मान लिखते हैं। तो चूंकि ये टू इंटू टेन पैंतालीस का मान हम जानते हैं कि हमारा होता है वन, यानी वन का स्क्वायर दिया है तो हमने भी स्क्वायर लगा दिया, प्लस कॉस स्क्वायर तीस, कॉस स्क्वायर तीस, कॉस स्क्वायर तीस का जो मान होता है रूट थ्री अपान टू होता है और इसका चूंकि स्क्वायर दिया है, और ये साइन साठ का भी मान क्या होता है वही होता है रूट थ्री अपान टू इसका स्क्वायर। प्लस में ये दिया है तो ये और माइनस में दिया है ये, तो ये आपस में मिलकर कितना बना देंगे जीरो, और हमारे पास क्या बन जाएगा टू इंटू वन का स्क्वायर वन, यानी इसका आंसर आ गया टू। चलिए इसी क्रम में तीसरा कर लेते हैं। हमारे पास जो तीसरा दे रखा है वो क्या दिया है, तीसरा कह रहा है कि कॉस पैंतालीस अंश बटे सेक तीस अंश धन कॉसेक तीस अंश का मान ज्ञात कीजिए। यहाँ से मान ज्ञात करते हैं तो कॉस पैंतालीस का मान होता है एक बटे का रूट टू बटा सेक तीस का मान होता है two upon root three plus cosec तीस का मान होता है दो। इसको जब हम सॉल्व करेंगे तो ये हमारे पास ऊपर का वैसे ही रहने देते हैं वन अपान रूट टू और नीचे है तो ये हो जाएगा टू प्लस टू रूट का थ्री, क्योंकि इन दोनों का एलसीएम क्या हो जाएगा रूट थ्री। चलिए इसको सॉल्व करते हैं। जब हम इसको सॉल्व करेंगे तो हमारे पास क्या निकल के आएगा, तो न्यूमरेटर डिनोमिनेटर के साथ और डिनोमिनेटर न्यूमरेटर के साथ, यानी कि हम लिख देंगे ऊपर रूट थ्री ऊपर चला जाएगा और रूट टू का multiply two plus two root three में हो जाएगा। यानी कि जब इसका हम लोग मल्टीप्लाई कर लेंगे तो हमारे पास आ जाएगा root three upon two root two plus two root का सिक्स। अब देखिए, या तो आप यहीं तक रहने दीजिए, ये भी आंसर सही है, लेकिन इसको और अभी हम लोग सॉर्ट कर सकते हैं। कैसे? यहाँ डिनोमिनेटर में देखें तो यहाँ भी यहाँ भी दो है, दो कॉमन छांट देते हैं। तो जब दो हम लोग कॉमन कर लेंगे तो ये हमारे ब्रैकेट में क्या आ जाएगा, root two plus root six. जब ऐसा आ गया तो root two plus root six से हम क्या करते हैं, इसका परिमेयीकरण कर देते हैं। परिमेयीकरण करेंगे तो ऊपर भी हमारा क्या हो जाएगा, रूट टू माइनस का रूट सिक्स और अपान ये हो जाएगा रूट टू माइनस का रूट सिक्स। इसको सॉल्व करते हैं। जब इसको सॉल्व करेंगे तो हम देखेंगे कि हमारे पास क्या निकल के आ रहा है, तो a प्लस बी, ये a हो गया, ये b हो गया, तो यानी कि a प्लस बी हो गया और यहाँ a माइनस बी हो गया। तो ये कौन सा फॉर्मूला होता है, a square minus b square. तो चलिए उसको हम कर देते हैं। तो जब ऊपर मल्टीप्लाई करेंगे तो ऊपर आ जाएगा रूट का सिक्स और माइनस रूट का एटीन अपान ये हो जाएगा टू इंटू ए स्क्वायर, यानी कि रूट टू का square two minus root six का स्क्वायर सिक्स, जो किसके बराबर हो जाएगा, root six minus root eighteen upon दो में से छः को घटाएंगे तो माइनस चार और दो से मल्टीप्लाई कराएंगे तो माइनस का आठ। एक आंसर आपका यहाँ आ गया है। इसको हम क्या कर सकते हैं, माइनस को हटाने के लिए माइनस दोनों ऊपर में माइनस से मल्टीप्लाई करा दें, तो मल्टीप्लाई करा देंगे तो हमारा आंसर निकल के आ जाएगा रूट का एटीन माइनस रूट का सिक्स अपान एट। अच्छा, ये कैसे हुआ, तो जब माइनस से मल्टीप्लाई कराएंगे तो जो प्लस में रूट सिक्स है वो माइनस में चला जाएगा और माइनस में एटीन है तो ये प्लस में हो जाएगा और माइनस का एट प्लस में हो जाएगा, यानी कि ये रहा आपका आंसर। चलिए आगे बढ़ते हैं। वैसे ही हमको कह रहा है चौथा, चौथा क्या कह रहा है, चौथा कह रहा है कि साइन तीस अंश धन टेन पैंतालीस अंश माइनस कोसेक साठ अंश बटे, वीडियो को पूरा देखें उसके बाद ही समझ में आएगा। बहुत बच्चे क्या करते हैं कि वीडियो आधा देख के छोड़ देते हैं, तो ऐसे थोड़े हो पाएगा कुछ भी। प्लस का कॉट पैंतालीस का मान ज्ञात करना है। इसमें करना क्या है, केवल हमको मान पुट कर देना है। तो चलिए मान पुट कर दिया जाए। तो जब यहाँ से हम मान पुट करेंगे तो साइन तीस का मान हम जानते हैं कि एक बटे का दो होता है, धन टेन पैंतालीस का मान होता है वन, उसके बाद माइनस दिया है, सॉरी यहाँ माइनस लगा दिया जाए। चलिए यहाँ हमको दिया है माइनस, उसके बाद कह रहा है कोसेक साठ, और कोसेक साठ का मान होता है टू अपान रूट का थ्री बटे, अब हमसे क्या कह रहा है, अब कह रहा है सेक तीस, सेक तीस का मान कितना होता है दो बटे का रूट थ्री, ठीक, प्लस कॉस साठ का मान कितना होता है एक बटे का दो प्लस कॉट पैंतालीस का मान कितना होता है वन। इसको अब हम क्या करेंगे सॉल्व। चलिए हम क्या करते हैं, नीचे जो हमारा एलसीएम हो जाएगा वो हमारा हो जाएगा कितना, ये हो जाएगा टू रूट का थ्री एलसीएम हो जाएगा नीचे। इसको जब हम सॉल्व करेंगे तो ये हमारे पास हो जाएगा रूट का थ्री प्लस टू रूट का थ्री, उसके बाद हो जाएगा माइनस फोर। इसका बटे में क्या आ जाएगा, इसके बटे में नीचे वाली वैल्यू, यहाँ भी क्या हो जाएगा टू रूट थ्री एलसीएम हो जाएगा। तो ये हो जाएगा फोर प्लस रूट का three plus two root three upon two root का थ्री। तो टू रूट थ्री से टू रूट थ्री तो कैंसिल हो जाएगा, हमारे पास बचेगा क्या, हमारे पास बचेगा रूट का थ्री प्लस टू रूट का three minus four upon four plus two root का थ्री, उसके बाद बच जाएगा प्लस रूट का थ्री। ये हमारा हो जाएगा आंसर।